गुड मॉर्निंग बच्चों। घर में रहिए, सुरक्षित रहिए। आज हम कक्षा पाँच, विषय पर्यावरण अध्ययन पढ़ेंगे। बच्चों, आप अपने परिवार के साथ छुट्टियों में घूमने कहाँ जाते हो? हाँ ठीक कहा, गार्डन, मॉल जाते हो ना? क्या आप सभी अपने परिवार के साथ अपने गांव या शहर से बाहर घूमने जाते हो? ठीक, जगदलपुर, कोरबा, धमतरी और और जगह जाते हो। अल्बर्ट, आप बताइए। हाँ ठीक कहा, आप नाना नानी के पास गोवा जाते हो। तो बच्चों, आज हम पाठ तेईस गोवा की सैर पढ़ेंगे। छुट्टियां खत्म होने के बाद स्कूल खुले थे। कक्षा में सलीम, नीलू, आकांक्षा, आकाश, मोनिका, सोनू, उमेश सभी बच्चे एक दूसरे से बात कर रहे थे। कोई अभिनय कर रहा था, कोई हंस रहा था, कोई अपने दोस्त की बात सुन रहा था। इस प्रकार कक्षा में बहुत हल्ला हो रहा था। देखिए, चित्र में दिखाई दे रहा है ना, सब बच्चे अपने अपने अनुभव सुना रहे थे। कोई अपने मामा के यहाँ गया था तो कोई अपने दादा के घर। सलीम अपने चाचा के घर गया था। सारे बच्चे सलीम से गोवा के बारे में जानने के लिए उत्सुक थे। कक्षा में मैडम आ गई। सब बच्चे मैडम को अपनी अपनी बात सुनाने लगे। सारे बच्चे सलीम से गोवा के बारे में सुनना चाह रहे थे। मैडम ने सलीम की ओर देखी और सलीम से बोली, सलीम बताओ आप गोवा कैसे पहुँचे और क्या-क्या देखा? सलीम ने बताया कि उसके चाचा गोवा में जहाज पर काम करते हैं। सलीम ने बताया, हम जगदलपुर से रायपुर बस से आए। रायपुर से गोवा के लिए ट्रेन में सफ़र किए। रास्ते में ट्रेन दुर्ग, राजनांदगांव, डोंगरगढ़, गोंदिया, नागपुर होते हुए मुंबई पहुंची। बीच-बीच में ट्रेन स्टेशनों पर रुक रही थी। आकांक्षा ने पूछा, जब ट्रेन स्टेशन पर रुकी तो आपने क्या किया? सलीम ने बताया, प्लेटफॉर्म से हमने पानी लिया। यहाँ पानी के लिए काफ़ी भीड़ लगी हुई थी। पहले वाले चित्र में देखिए बच्चों।
बड़ी मुश्किल से पानी भरा और फिर हमने कुछ फल आदि खरीदे। जब हम पुणे पहुँचे तो अंधेरा हो चुका था। हमारी ट्रेन कई स्टेशनों पर रुकते हुए गोवा पहुँची। पूरे दो दिन का सफ़र करना पड़ा। आखिर हम गोवा पहुँच गए। हमारी यात्रा बड़ी मज़ेदार रही। नीलू बोली, सलीम तो फिर आप सोए कहाँ? सलीम ने बताया, रेल में ही सोने के लिए सीट होती है। यात्रा के लिए जब हम टिकट आरक्षित या रिजर्वेशन कराते हैं तो हमें टिकट में कोच नंबर, बोगी नंबर एवं बर्थ नंबर मिलता है। एक लंबी सीट सोने के लिए मिलती है, जिसे बर्थ कहते हैं। देखिए, चित्र में दिखाई दे रहा है ना, इस पर बर्थ नंबर लिखा होता है। बच्चों, गोवा भारत का एक छोटा राज्य है। गोवा में उत्तरी गोवा व दक्षिणी गोवा नाम से दो जिले हैं, जिनमें कोंकणी व मराठी भाषाएं बोली जाती है। मर्मगांव व मड़गांव गोवा के दो प्रमुख शहर हैं। गोवा में थोड़ी थोड़ी दूर पर गांव बसे हुए हैं। घरों को बनाने में लकड़ी, बांस व नारियल की पत्तियों को काम में लिया जाता है। गोवा की राजधानी पणजी है। बच्चों, गोवा में जहाँ देखो समुद्र ही समुद्र दिखाई देता है। समुद्र में जहाज, नाव और इंजन से चलने वाली मोटर बोट दिखाई देती है। समुद्र में ऊंची ऊंची लहरें उठती हैं। सलीम ने आगे बताया, यहाँ अधिकतर लोग मछली पकड़ते हैं और वहाँ के लोगों का ये मुख्य धंधा है। महिलाएं समुद्र के किनारे मछलियों की छटाई करती हैं। इसके बाद मछलियों को बाजार में बेचा जाता है। मछलियों को सुखाकर रखते हैं। देखिए बच्चों, बहुत सारी मछलियां सूखी हुई दिखाई दे रही है और उसका फिश करी बनाकर खाते हैं। मछलियों से तेल भी निकालते हैं। मछलियों के तेल का उपयोग औषधि बनाने में किया जाता है। यहाँ पर आपको तेल दिखाई दे रहा है और कैप्सूल दिखाई दे रहा है। इस तेल को कैप्सूल के अंदर भरा गया है। मोनिका ने प्रश्न किया कि क्या वहाँ के लोग खेती करते हैं? हाँ, चावल, काली मिर्च, मसाले और काजू की खेती करते हैं। ये देखिए, चित्र के नीचे इनके नाम भी लिखे हुए हैं। पहले चित्र में चावल, दूसरे चित्र के नीचे काली मिर्च, तीसरे के नीचे मसाले और चौथे चित्र के नीचे देखिए पौधे में काजू कैसे लगा हुआ है। यहाँ नारियल बहुत होता है। नारियल के रेशों से रस्सी, चटाई, झाड़ू और पानी भरने का पात्र बनाते हैं। सोनू ने पूछा, गोवा का मौसम कैसा रहता है? सलीम ने बताया, गोवा का मौसम बहुत अच्छा रहता है। वहाँ ना तो अधिक गर्मी पड़ती है और ना ही अधिक सर्दी। दिन में उमस होती है और रात में मौसम ठंडा हो जाता है। यहाँ बरसात भी अधिक होती है। बच्चों, गोवा के समुद्र तट पर एक अनोखी प्रकार की वनस्पति पाई जाती है। यह वनस्पति समुद्र के खारे पानी में ही पनपती है। इसे मैंग्रोव कहते हैं। इनकी मज़ेदार बात यह है कि इनकी जड़ें नुकीली और दलदल से ऊपर की ओर निकली होती है, जबकि दूसरे पेड़ों में जड़ें भूमि के अंदर होती हैं। मैंग्रोव के फल जिस समय पेड़ पर लगे रहते हैं, उनमें तभी अंकुरण फूट पड़ता है। जब इस अंकुरित फल में से जड़ें निकल आती हैं, तब ये टूटकर नीचे दलदली जमीन पर गिर जाते हैं और वहीं उग आते हैं, जिससे नया पौधा बन जाता है। आकाश ने पूछा, गोवा में कहाँ-कहाँ से लोग घूमने आते हैं? सलीम ने बताया, गोवा में बहुत से देशी विदेशी लोग घूमने आते हैं, जो समुद्री बीच का आनंद उठाते हैं और यहाँ पर समुद्री तट काफ़ी लंबा और रेतीला होता है। ये देखिए बच्चों, गोवा में बहुत से विदेशी लोग घूमने आए हैं, जो समुद्री बीच का आनंद उठा रहे हैं। नीलू बोली, समुद्री बीच क्या होता है? बच्चों, समुद्र का वह किनारा जो कम ढाल वाला होता है तथा जहां समुद्र की लहरें कम ऊंची उठती हैं, उस जगह को बीच कहते हैं। वहां हमेशा लोगों की बहुत चहल पहल रहती है। लोग समुद्र में नहाते हैं और किनारे पर खेलते हैं। कलिंगुट यहाँ का प्रसिद्ध बीच है, जहाँ काफी रौनक होती है। आकांक्षा ने पूछा, सलीम, क्या आप वहाँ के गिरजाघरों में गए? हाँ, वहाँ काफी बड़े-बड़े गिरजाघर हैं। वहाँ क्रिसमस का त्योहार बड़े धूमधाम से मनाया जाता है। यहाँ पर चित्र में यीशु मसीह के जन्म, क्रिसमस ट्री और क्रिसमस फादर दिखाई दे रहे हैं। गोवा के अधिकतर लोगों का जीवन यापन यहाँ पर बाहर से आने वाले देशी और विदेशी लोगों पर निर्भर है। आज हमने सीखा बच्चों, गोवा भारत का एक छोटा राज्य है। गोवा के प्रमुख शहर के बारे में जाना, गोवा के प्राकृतिक सौंदर्य के बारे में जाना, गोवा के लोगों का मुख्य धंधा मछली पकड़ना एवं बेचना है। गोवा में पाई जाने वाली अनोखी वनस्पति के बारे में जाना, इसे मैंग्रोव कहते हैं। अच्छा, अब हम अभ्यास कार्य कर लेते हैं। सही उत्तर पर राइट का निशान लगाओ। एक, गोवा भारत का एक छोटा क्या है? राज्य, गांव, प्रदेश, शहर। बिल्कुल ठीक, राज्य। दो, पाठ में गोवा के कितने प्रमुख शहर के नाम बताया गया है? एक, दो, तीन, चार। बिल्कुल ठीक, दो। गोवा की राजधानी है पणजी, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई। पणजी। गोवा के लोगों का मुख्य धंधा है मछली पकड़ना, शिकार, मिट्टी के बर्तन बनाना, औजार बनाना। बिल्कुल ठीक, मछली पकड़ना। अब हम गृह कार्य के लिए प्रश्न नोट कर लेंगे। सब अपनी अपनी कॉपी में नोट करेंगे। प्रश्न पहला, अपने आसपास स्थित पर्यटन स्थल के बारे में पता करिए और उसकी विशेषताएं लिखिए। प्रश्न दो, भारत में किन किन राज्यों में समुद्री तट है जहां पर्यटक जाते हैं, उसके बारे में लिखिए। धन्यवाद।